नमस्ते दोस्तों, GP Online Classes में आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। उम्मीद करता हूं 2024 के लिमिटेड डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए तैयारी बेहतरीन चल रही होगी। इस तैयारी को आप डे टू डे इंप्रूव कर रहे होंगे। किसी भी सेशन का मैं शुरुआत करता हूं तो एक मोटिवेशनल लाइन के बारे में चर्चा करता हूं। आज का जो मोटिवेशनल लाइन है कि कर्म से विजय है, भाग्य भी कर्म पर निर्भर है, कर्म है तो सफलता तय है। GP Online Classes ने 2024 के लिमिटेड डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए एक टैगलाइन दिया है, the guidance which ensure absolute success, वह मार्गदर्शन जो आपकी सफलता निश्चित करे। चलिए पहला क्वेश्चन है, the term foreign post applies those service which do not fall within the definition of Indian post given in clause part 1। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसका उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा सी। अगले क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, into how many category are postal article divided into foreign mail. महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा है कि विदेश डाक में डाक वस्तु को कितने श्रेणी में विभाजित किया गया है। जैसे अगर आप इनलैंड पोस्ट की बात करेंगे तो इनलैंड पोस्ट में आर्टिकल को 10 कैटेगरी में डिवाइड किया है। वो सिनेरियो जो है फॉरेन पोस्ट का स्थिति में लागू नहीं होता है। फॉरेन पोस्ट में दो कैटेगरी में डिवाइड किया, पहला पत्र है, दूसरा पार्सल है। ये बात आपको पता होना चाहिए। और उत्तर जो है इसका बिल्कुल बी करेक्ट हो जाएगा, इन लेटर एंड पार्सल, मतलब पत्र डाक और पार्सल डाक इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। अगला देखिएगा थर्ड नंबर का क्वेश्चन। चलिए यूपीयू का स्थापना बहुत बार पूछा जाता है, 9 अक्टूबर 1874, डेट आपको ध्यान रखना है। यूपीयू स्टैब्लिश 9 अक्टूबर 1874। इसका आपको हेडक्वार्टर भी पूछता है तो हेडक्वार्टर भी आपको ध्यान रखना है कि बर्न स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा यूपीयू का फुल फॉर्म क्या होगा। यूपीयू, अब मैंने आपको इसके बारे में कई बार बताया, थ्योरी वाला वीडियो अच्छे तरीके से देखा होगा तो उसमें आपको अच्छे तरीके से मैंने एक्सप्लेन किया है, ठीक है। देखिएगा, universal Pacific union, universal postal union, union postal universal बोल सकते हैं, none of the above, which one is correct? Correct जवाब जो हो जाएगा, सरल सा क्वेश्चन था, यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन जो इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा 5 नंबर का, यूपीयू का मुख्यालय और इसके कितने सदस्य देश हैं। Where is the headquarter of UPU and how many member does it have? Next question on your screen, give me right answer on comment box. Correct जवाब हो जाएगा इसका हेडक्वार्टर जो है बर्न स्विट्जरलैंड में, एक सौ बानवे देश जो है इसके सदस्य हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, स्क्रीन पर डाला हूं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, देखिएगा इंपॉर्टेंट है, इसको समझिएगा, ये बहुत बार पूछा गया है, थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The territory of member country union for interchange postal item are consider single postal area, dual postal, both A and B या none of the none of the above. अच्छा क्वेश्चन है, क्या बोल रहा है? पत्र डाक मदों के परस्पर विनिमय के लिए संघ के सदस्य देशों के क्षेत्रों को एकल सिंगल पोस्टल एरिया माना जाता है, सिंगल टेरिटरी माना जाता है, डुअल टेरिटरी माना जाता है, या बोथ ए एंड बी दोनों। अगला क्वेश्चन देखिएगा, freedom is guaranteed throughout the territory of the UPU union. UPU संघ के पूरे क्षेत्र में स्वतंत्रता की गारंटी दी गई है, किसके लिए? संचार, पोस्ट, डाक तार के लिए, परिवहन के लिए या रेलवे के लिए? बताइएगा। यूपीयू में जितने भी मेंबर कंट्री है उन सभी को, सिक्स का आंसर क्या है? सिक्स का आंसर ए बोला ना, single postal area single territory, ठीक है। अगला क्वेश्चन है सेवन नंबर का, जिसका उत्तर जो है सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। परिवहन की स्वतंत्रता जो है जितने भी देश इसके मेंबर हैं उन सभी को दिया गया है। अगला देखिएगा, which agreement will apply to money order and postal order exchange of COD item. कि मनी ऑर्डर और पोस्टल ऑर्डर, इसके अलावा कैश ऑन डिलीवरी वाले आइटम के एक्सचेंज पर, विनिमय पर कौन सा एग्रीमेंट लागू होगा? ये जो बता रहा हूं इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। पहला ऑप्शन देखिए सिंगल पार्टी एग्रीमेंट, दूसरा ऑप्शन देखिए स्पेशल बायलेटरल एग्रीमेंट, या फिर अगला जो बोला है नॉर्मल सिंगल पार्टी एग्रीमेंट, या इनमें से कोई भी नहीं। करेक्ट जवाब बताइए कमेंट बॉक्स में। स्पेशल बायलेटरल एग्रीमेंट के तहत, द्विपक्षीय करार के तहत ये तीनों चीजों जिसके बारे में मैंने बताया, मनी ऑर्डर, इसके अलावा पोस्टल ऑर्डर और इसके अलावा सीओडी का आदान प्रदान किया जाता है। अगला है what item exchange UPU subject to special bilateral agreement, कि कौन से मदों को विशेष द्विपक्षीय करार के तहत भेजा जाता है? MO, postal order, cash on delivery या all of these, which one is correct? देखिएगा अगला सवाल स्क्रीन पे है, बिल्कुल नौ का उत्तर डी है ना, नौ का उत्तर डी, सभी का उत्तर सही है। अगला क्वेश्चन है स्क्रीन पर, ए डबल पी यू अप्पू का फुल फॉर्म पूछा है। एशियन पैसिफिक पोस्टल यूनियन जो है इसका फुल फॉर्म होता है। इसकी स्थापना कब हुई थी, भारत इस पर कब ज्वाइन किया था और वर्तमान में इस पर कितने कंट्री हैं, ये भी आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन वही आएगा जो मैं आपको डिस्कशन अभी कर रहा था, इलेवन नंबर का, when was A double P U establish and member country, कि कब इसकी स्थापना हुई और कितने देश इसके अभी सदस्य हैं।
बताइए। 1 अप्रैल 1961, 1 अप्रैल 63, 1 अप्रैल 62 या 2 अप्रैल 1963? जवाब जो करेक्ट हो जाएगा, जवाब जो करेक्ट हो जाएगा, वर्तमान में इस पर 32 देश हैं और इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1961 को हुई थी। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है, भारत कब ज्वाइन किया? When did India join A double P U? कई बार अप्पू को हम एशियन ओसेनिक पोस्टल यूनियन भी बोल देते हैं। 1973, ठीक है, 1973, ये डेट आप ध्यान रख लीजिएगा। 13 नंबर का क्वेश्चन है, small packet to foreign country containing any document personal correspond prohibited under which category? कि विदेश जाने वाला छोटा पैकेट व्यक्तिगत पत्राचार का कोई दस्तावेज है उसके अंदर, तो किस श्रेणी के तहत इसे अपराध माना जाता है? विदेश में जो भी चीजें भेजी जाती हैं उसमें 3 कैटेगरी का निषेध है, मैंने उसके बारे में बताया था, ठीक है। तो अगर एक मैंने बताया कि वस्तु में अगर कोई ऐसी चीज है जिसको भेजना निषिद्ध है और उसको आपने भेज दिया, तो उस कंडीशन में उसको हम क्या ट्रीटमेंट करेंगे। निषेध का उद्देश्य सुरक्षा सुनिश्चित करना है। निषेध कुछ विशेष उद्देश्यों के लिए अभिप्रेत है। अगला बोला, लेख की प्रकृति से उत्पन्न निषेध के अंतर्गत रखा जाता है। उत्तर काफी लोगों ने सी दिया है और सी बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है, क्योंकि स्मॉल पैकेट में आप पर्सनल कम्युनिकेशन भेजने का अनुमति नहीं दिया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, 14 नंबर का। Article containing sharp object not properly protected is brought to country by customer, it can be refuse for. कि नुकीली वस्तु वाली वस्तु ठीक से संरक्षित नहीं है, ग्राहक द्वारा काउंटर पर लाया जाता है, तो इसे हम किस निषेध की कैटेगरी में रखेंगे? देखिए, निषेध का उद्देश्य सुरक्षा सुनिश्चित करना, बिल्कुल ये बात सही हो जाएगा ना, ठीक है। निषेध का उद्देश्य क्या है कि शार्प ऑब्जेक्ट जो है उसे सुरक्षा सुनिश्चित करना है, किसी को चोट का खतरा ना हो, इसीलिए इसे निषेध की कैटेगरी में रखा जाता है। अगला सवाल 15 नंबर का सवाल है, what is the meant by letter post in foreign post. जब भी आपको विदेश डाक में पत्र डाक की बात करेगा, लेटर पोस्ट की बात करेगा, तो आपको किन चीजों का ध्यान होना जरूरी होता है। Letter and post card, printed paper, small packet and blind literature. मैंने तो एक चीज पहले ही बताया कि विदेश डाक में टोटल दो कैटेगरी है। पहला कैटेगरी है पत्र का और दूसरा कैटेगरी है पार्सल का, ठीक है। तो भाई पत्र में का कैटेगरी में ये सभी चीजें आ जाती हैं, लेटर भी आ जाता है, इसके अलावा ये पोस्ट कार्ड भी आ जाता है, इसके अलावा ये प्रिंटेड पेपर, स्मॉल पैकेट, ये सभी चीज़ें आ जाती हैं। तो लेटर पोस्ट में ये सभी हो जाएगी। डी उत्तर काफ़ी लोगों का उत्तर सही है। अगला क्वेश्चन 16 नंबर का, for which are the following special service the charge are same all the destination. कि निम्नलिखित में से किन सेवाओं के लिए शुल्क सभी गंतव्य पर एक जैसे हैं? रजिस्ट्री के लिए बिल्कुल एक जैसा है। कितना रजिस्ट्री चार्ज है वर्तमान में? क्योंकि 2022 में अंतर्राष्ट्रीय टैरिफ में बदलाव हुआ था, तो अभी कितना है किसी को याद है तो कमेंट करिएगा। एक्नॉलेजमेंट इंश्योरेंस का चार्ज सभी जगह समान है, लेट फीस जो है सभी जगह समान है। ये जो चार्जेस हैं समान होते हैं, ये ध्यान रखिएगा। इसका उत्तर इसीलिए डी हो जाएगा, ठीक है। 17 नंबर का क्वेश्चन देखिएगा, envelope with coloured strip on the end are use for airmail statement. बताइए कि ऐसे लिफाफे जिनके सिरों पर रंगीन धारियां हों उन्हें केवल एयर मेल लेटर के लिए यूज किया जाना चाहिए। कथन सत्य है या फिर कथन असत्य है? कथन बिल्कुल सत्य है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, 18 नंबर का है, which side should the transparent paper facing transparent envelope. पारदर्शी लिफाफों में पारदर्शी कागज किस तरफ लगा होना चाहिए? नेक्स्ट क्वेश्चन है, समतल भाग की तरफ, ऊर्ध्वाधर भाग मतलब वर्टिकल साइड, दोनों साइड या none of the above. Right answer क्या हो जाएगा? पैरेलल साइड, समतल भाग की तरफ पारदर्शी वाला जो भाग है वो लगा होना चाहिए, ये बात आप ध्यान रख सकते हैं। पारदर्शी लिफाफे में पारदर्शी का जो भाग है वो किस प्रकार होना चाहिए, किस आकार का होना चाहिए? राउंड शेप, ट्रायंगुलर, रेक्टेंगुलर या स्क्वायर शेप। मैंने आपको जब बताया था कि पारदर्शी वाला जो भाग होता है वो रेक्टेंगुलर होता है, ठीक है, मतलब आयताकार होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, थोड़ा सा डिफरेंट है। In case of foreign postal article the address of sender should be mention. कि विदेश डाक वस्तु में प्रेषक का पता आपको कहाँ पर लिखना है। 20 का ए बोल रहे हैं top left corner, bottom left corner, top right corner या बॉटम राइट कॉर्नर। थोड़ा सा इनलैंड में और इसमें डिफरेंस हो जाता है, ठीक है। एच पर अगर गाइड जाएंगे तो ये आपको साफ तरीके से मेंशन लिखा है कि बाएं कोने में सबसे ऊपर जो है विदेश डाक में आपको प्रेषक का पता लिखना होगा, ठीक है।
चलिए अगला देखिएगा, Here are postage stamp franking impression put on envelope, कि डाक टिकट फ्रैंकिंग छाप लिफाफे में कहाँ लगाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन का उत्तर जो है ए हो जाएगा, टॉप राइट एज, टॉप दाहिने किनारे में ऊपर की तरफ। 22 नंबर है, how is the postage paid foreign postal article, विदेश डाक में डाक शुल्क की अदायगी किस प्रकार की जाती है? With postage stamp, frank impression, दोनों माध्यम से, इनमें से कोई नहीं। 22 का बिल्कुल सी हो जाएगा, पोस्टेज स्टाम्प, हिमांश का उत्तर सही है, फ्रैंकिंग इंप्रेशन दोनों का उपयोग करके डाक भार की अदायगी कर सकते हैं। अगला सवाल, what should written in impression franking machine use in foreign postal article, कि जब भी आप विदेश डाक में फ्रैंकिंग मशीन की छाप लगाएंगे तो उस पर एक शब्द लिखा होगा। शब्द परीक्षा में कई बार रिपीट हुआ है। पीओजी टू में जो शब्दों को मैं बताऊंगा उन शब्दों को ध्यान रखना पड़ेगा, डायरेक्टली वो शब्द आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं। भारत डाक शुल्क, बिल्कुल ये वर्ड ही लिखा होता है, आगे हमको जाना ही नहीं है ना। ये उत्तर करेक्ट हो जाएगा, इंडिया पोस्टेज। विवेक यादव, अभिजीत, गणेश सभी का उत्तर सही है। 24 में आते हैं, डाक शुल्क की नगद पूर्व अदायगी के लिए गैर रजिस्टर्ड बड़े शहर और छोटे शहर में कितनी संख्या में भेजना जरूरी होता है। देखिए इस क्वेश्चन को, उत्तर जो है इसका कि भाई बड़े शहर की बात करेगा तो 500 और छोटे शहर क्रमशः बताना है ना, क्रमशः, तो इस बात का भी आप ध्यान रखिएगा। तो 500 और 250, मतलब बी उत्तर। चलो अगला देखो 25 है, पहले बुक की गई डाक सामग्री को कानून के अनुसार हिरासत में लिया जाता है, जब्त किया जाता है, इसके लिए कौन जिम्मेदार होगा बताइए। प्रेषक, पता करता, बुकिंग का पोस्ट ऑफिस, डिलीवरी का पीओ, डाक विभाग। जवाब जो करेक्ट हो जाएगा तो ध्यान रखिएगा इसके लिए प्रेषक या एड्रेसी, मतलब पता करता, प्राप्तकर्ता भी बोल सकते हैं, प्राप्तकर्ता कर देंगे, ये उत्तर करेक्ट होगा, दोनों ही जिम्मेदार होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, तीन टाइप के निषेध हैं टोटल, विदेश डाक में टोटल तीन टाइप के निषेध हैं। वस्तु से संबंधित निषेध, ठीक है, रक्षा सुनिश्चित करने के लिए निषेध, ठीक है, और एक और कैटेगरी का निषेध है। अगला क्वेश्चन है उसी से संबंधित कि खुले विज्ञापन वाले विदेश में पंजीकृत समाचार पत्र किस श्रेणी के अंतर्गत निषेध माना जाता है। अगला क्वेश्चन जो स्क्रीन पर आया है वो पूछा है कि यदि खुले विज्ञापन वाले विदेश में पंजीकृत समाचार पत्र किस श्रेणी के अंतर्गत इसे निषेध माना जाता है? तो अगर आर्टिकल में जो दिया गया नियम है उसका पालन नहीं करते तो सी उत्तर बिल्कुल करेक्ट होगा कि prohibition arising out of nature of the article, कि भाई जो नियम हमने बताया कि इस नियम के अंतर्गत ही आर्टिकल भेजना है उन नियमों का पालन नहीं करते तो वो निषेध जो है हो जाएगा। 26 का सी है। अगला क्वेश्चन है 27 नंबर का, सशस्त्र सेनाओं के लिए वस्तुएं किस पते पर भेजी जाएंगी? To what address will the item be sent for arm force? 56 APO, fleet office Bombay, both या 66 एपीओ। चलो अगला देखो, उत्तर इसका करेक्ट हो गया है सी, है ना, ए एंड बी दोनों। अगला क्वेश्चन देखो भाई साहब, अगला, अपरिवर्तनीय पत्र किसे वापस किए जाते हैं? जो लेटर नहीं बढ़ते हैं उसको कहां वापस किए जाते हैं? अवितरणीय पत्र किसे वापस किए जाते हैं बताइए? उद्गम देश, प्राप्तकर्ता को, इसके अलावा वितरण देश, इसके अलावा उपरोक्त में से कोई नहीं। 56 एपीओ, 99 एपीओ, उसमें एक ही ऑप्शन दिया है, उसके अलावा फ्लीट मेल ऑफिस दिया है, तो उसके हिसाब से आपका उत्तर सी करेक्ट होगा। ठीक है, लास्ट में आपका डी दिया है 66 एपीओ, जो तो कोई पोस्ट ऑफिस ही नहीं है, इस वजह से हमने उत्तर सी सेलेक्ट किया है। कोई भी आर्टिकल अवितरणीय आर्टिकल है, कोई आर्टिकल जो नहीं डिलीवर हो पाया, ठीक है, उसको हम कंट्री ऑफ ओरिजिन में भेज देंगे, उद्गम देश जहां से आया है वहां पर हम उसको भेज देंगे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है भाई साहब, देखिए इस क्वेश्चन को, एक गलत कथन का चयन कीजिए, एक गलत कथन का चयन कीजिए। क्या बोल रहा है कि भारत में डाकघर द्वारा विदेशी लेखों के संबंध में भारत के पतों से पूछताछ स्वीकार नहीं की जाती। तो क्या यह बात गलत लग रहा है आपको? हाँ जी, बिल्कुल गलत लग रहा है। हमने साफ तरीके से नियम पढ़ा था कि आप यदि पूछताछ करना चाहते हैं तो कहीं से कर सकते हैं, जहां पे आपने पोस्ट किया है और जहां आर्टिकल डिलीवर होगा कहीं से भी कर सकते हैं। दूसरे कथन को पढ़ लेते हैं तो फिर उसके बाद हम डिसाइड करेंगे। पहला तो गलत ही हो गया है तो हमारा उत्तर ए करेक्ट है। दूसरा देखते हैं, देखिएगा क्या बोल रहा है, यूपीयू के सदस्य किसी अन्य देश में पोस्ट की गए पत्र और पार्सल लेखों संबंधित पूछताछ स्वीकार की जाती है। तो ये बात तो सही है, ठीक है। पूछताछ शिकायत सादे कागज में आप प्रस्तुत कर सकते हैं, ये बात भी सही है। उत्तर ए ही करेक्ट था, ढूंढना था गलत तो गलत हमारा पहला ही मिल गया, तो दूसरे में जाने का जरूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन है थर्टी नंबर का, किन सरकारी विदेश डाक पर सरकारी टिकट का उपयोग पूर्व अदायगी के लिए किया जा सकता है?
सरकारी विदेश डाक पर किन पर पूछ रहा है, किन पर आप सरकारी टिकट का उपयोग कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, जाबक सरकारी विदेश डाक, आबक सरकारी विदेश डाक, प्राइवेट डाक या विशेष डाक, बताइए। क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि भाई जाबक सरकारी डाक पर जो आउटवर्ड ऑफिशियल फॉरेन मेल है उस पर आप कर सकते हो, लेकिन इनवर्ड मेल पर सरकारी टिकट का उपयोग नहीं किया जाता। क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, मतलब ध्यान रखिएगा कि आउटवर्ड ऑफिशियल लेटर पर आप कर सकते हो सरकारी टिकट, इनवर्ड पर नहीं करोगे, इनवर्ड पर करना वर्जित है। ये थोड़ा सा आपको अपवाद ध्यान रखना पड़ेगा। अगला है कि जिन डाक वस्तु पर शुल्क देय होता है या लिखा होता है उन पर हस्ताक्षर कौन करता है। देखिएगा इस क्वेश्चन का उत्तर जो है ए हो जाएगा, डाकघर का कोई प्राधिकारी अधिकारी। सरल सा क्वेश्चन था, ठीक है। अगला देखो, अगला क्वेश्चन है जो कि आपका साइज से संबंधित है। फॉरेन में साइज से संबंधित साइज का क्वेश्चन भी कई बार आता है। What should be maximum sum of length, thickness, letter, largest dimension should not exceed, कि पत्र की लंबाई मोटाई का अधिकतम योग कितना होना चाहिए एवं सबसे बड़ा आयाम क्या होना चाहिए। 800, 600 या फिर उसके बाद बोला 10 40 100, 900 600 या फिर 10 40 900। जवाब जो करेक्ट हो जाएगा वो हो जाएगा सी, 900 mm, ठीक है, इंटू सिक्स हंड्रेड एम एम, आप डायमेंशन ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे है, किन देशों के अलावा अंतर्राष्ट्रीय पत्रकार्ड के इस्तेमाल की अनुमति नहीं है। मतलब कुछ देशों में आप पत्रकार्ड भेज सकते हैं इनलैंड वाला, अगल बगल के जो आपके पड़ोसी देश हैं उन पर आप इसका उपयोग कर सकते हो, क्योंकि इनलैंड का नाम ही अंतर्देशीय है तो उसका उपयोग भारत के अंदर करना है। लेकिन भूटान भेज सकते हो, बांग्लादेश और नेपाल, ये तीनों देशों के नाम ध्यान रखिएगा। बाकी जगह आप नहीं भेज सकते हो, फिर भेजेंगे तो उसके लिए अलग कंडीशन है ना। चलो अगला देख लो, प्राइवेट पोस्ट कार्ड का अधिकतम साइज पूछा है। चलिए बताइए, उत्तर कमेंट बॉक्स बताइएगा, गाइड के अनुसार बताना है, ध्यान रखिएगा गाइड के अनुसार ध्यान रखना है। 105 इंटू वन फोर एट एम एम, एम एम में ध्यान रखना है इसका। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पे है, न्यूनतम माप बताना है पोस्ट कार्ड, प्राइवेट पोस्ट कार्ड, वो भी पीओजी टू के अनुसार, पीओजी टू के ही क्वेश्चन कर रहे हैं ना हम। बताइए पहला क्या था, 105 इंटू वन फोर एट था, ये तो मैक्सिमम हो गया। जब न्यूनतम पूछेगा तब आपको 90 इंटू फोर्टी ये ध्यान रख लेना है। चलो अगला देखो 36 नंबर का, post card that do not meet condition with the consider, कि जिन पोस्ट कार्ड पर आप शर्तें पूरा नहीं करते उन्हें क्या माना जाएगा, लेटर, इनलैंड लेटर, पार्सल या नन ऑफ द अबव। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन उत्तर इसका लेटर हो जाएगा। पोस्ट कार्ड पर दी गई शर्तें फॉलो नहीं की जाती तो आपको ध्यान रखना है कि उसे हम पत्र मानेंगे, लेटर मानेंगे। 37 है, how many category printed paper in foreign post, विदेश डाक में मुद्रित कागज की कितनी कैटेगरी है।
टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, करेक्ट जवाब ए हो जाएगा, दो कैटेगरी में उपलब्ध है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है मुद्रित कागजों की पैकिंग में मुद्रित कागज किस ओर लिखा जाता है? मुद्रित कागज की दो कैटेगरी है, एक प्रिंटेड पेपर होता है और एक रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर होता है। अंतर्देशी में इसी मुद्रित कागज का बात करेंगे तो वहां पर चार कैटेगरी आपको दिखाई देता है। बुक पैकेट का मैंने बताया था, और वही चीज फॉरेन में दो कैटेगरी हो जाता है। मुद्रित कागजों में मुद्रित कागज जो वर्ड होता है प्रिंटेड पेपर का, ये वर्ड जो है आपको टू द एड्रेस साइड, पते की ओर लिखना है, ये बात आप ध्यान रखिए। मीनिंग बताना है पोर्ट पेई का, वर्ड हमने आपको बताया पोर्ट पेई। पोर्ट पेई का मतलब क्या होता है कि भाई postage not paid, postage paid, postage half paid या कोई भी नहीं। तो जब भी आपको कहीं पे दिखाई दे आपके परीक्षा में कि पोर्ट पेई, तो आपको ध्यान रखना है कि पोस्टेज जो है वो पेड कर दिया गया है, ठीक है, डाक शुल्क इस पर पहले से पेड है। अगला देखिएगा, पोर्ट पेई का बात किया है, साइज क्या होता है, मतलब किस साइज में आपको ये पोर्ट पेई लिखना है, ट्वेंटी बाई पंद्रह, ten into twenty, fifteen into eighty, fifteen into forty. आपको ध्यान होना चाहिए कि पोर्ट पेई का जो साइज होता है, जो चौखाटा होता है, वो ट्वेंटी बाई पंद्रह में होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी वन का, what are the prescribe size printed paper. Printed paper होता है उसका साइज किसके समान होगा? लेटर के, post card, similar to either, no one, which one is correct? Right answer A हो जाएगा। ध्यान रखिएगा पत्र का जो साइज है वही आपका मुद्रित कागज का साइज है। मैक्सिमम वेट कितना होता है मुद्रित कागज का? जवाब जो करेक्ट हो जाएगा वो टू के जी। याद रखिएगा फॉरेन का कंडीशन में प्रिंटेड पेपर दो के जी है, है ना। अगला क्वेश्चन है थोक थैला, बल्क बैग सिस्टम होता है ना, बल्क बैग सिस्टम में आपको अधिकतम और न्यूनतम वेट बताना है। प्रिंटेड पेपर दो के जी है, याद रखिएगा अगर उस पर बुक और पैम्पलेट होता है, बुक और पैम्पलेट होता है तो पांच के जी हो सकता है। थोड़ा सा इसको ध्यान रखिए क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। पांच जो है न्यूनतम होगा बल्क बैग में, अधिकतम तीस होगा, ठीक है। ये भी सरल सा क्वेश्चन था। चलिए बताइए, ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, थोड़ा सा यूनिक है और ये आपको याद नहीं होगा, अगर याद है तो बहुत अच्छी बात है और याद नहीं है तो याद कर लीजिएगा। For which country bulk bag system is not operational, किस देश के लिए बल्क बैग की सुविधा अभी चालू नहीं है? श्रीलंका, एज पर गाइड बताना भैया, एज पर गाइड बताओगे ना। श्रीलंका, नेपाल, भूटान, पाकिस्तान या चाइना, जापान। देखिएगा क्या बोल रहा है कि थोक थैला प्रणाली में अभी बात किया कि पाँच के जी न्यूनतम तीस के जी अधिकतम। अब बल्क बैग में कौन सी चीज आती है? प्रिंटेड मटेरियल जो होता है, ठीक है, प्रिंटेड पेपर वाले आइटम जो है इसमें भेजे जाते हैं। याद रखिएगा डी जवाब करेक्ट है। Bulk bag system facility guide में जो देशों के नाम बताए हैं उनमें आपका श्रीलंका, नेपाल, भूटान और पाकिस्तान, ये चीज आप ध्यान रख सकते हैं कि इस देश के लिए उपलब्ध नहीं है। चलिए अभी हमने बात किया कि प्रिंटेड पेपर जो होता है उसका साइज जो है पत्र के समान होता है। फिर से अगला क्वेश्चन आया कि जो स्मॉल पैकेट है, ये सभी चीजें पत्र की कैटेगरी के अंतर्गत आती हैं, ठीक है, पत्र की कैटेगरी के अंतर्गत आती हैं। अब पूछा है स्मॉल पैकेट का आयाम कितना होगा? पोस्ट कार्ड, पत्र के समान, मुद्रित कागज के समान, इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन है, जवाब जो करेक्ट हो जाएगा same as letter, same as letter, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, अंध साहित्य पैकेट जो कि पत्र का ही टाइप है, पूछा ये है कि इसको हम और क्या बोलते हैं, एक और नाम से इसे संबोधित किया जाता है, वही पूछा है आपसे। देखिए अंध साहित्य पैकेट को हम एक और नाम से बोलते हैं, सीकोग्राम होता है, सीकोग्राम। जब फॉरेन के लिए इसको हम यूज करेंगे तो सीकोग्राम। मैक्सिमम वेट बताइए बीएलपी, देखिए बीएलपी संबंधित क्वेश्चन आ रहा है, इसका भी साइज जो होता है वो पत्र के समान होता है। मैक्सिमम वेट सात के जी होगा, ठीक है, इसको हम सीकोग्राम भी बोलते हैं। अगला बताइए, सरल से क्वेश्चन है, इसका उत्तर जो है डी हो जाएगा, सेवन के जी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीकोग्राम में कौन सा शुल्क लिया जाता है, ये पूछ रहा है कौन सा शुल्क लिया जाता है। रजिस्ट्री चार्ज, एक्नॉलेजमेंट, पैंतालीस में क्या था? पैंतालीस में था कि स्मॉल पैकेट का आयाम कितना होता है। स्मॉल पैकेट का आयाम पत्र के समान होता है, ठीक है, जो साइज लेटर का होगा वही साइज। स्मॉल पैकेट हो गया, इसके अलावा प्रिंटेड पेपर हो गया, इसके अलावा अंध साहित्य भी हो गया, सभी का जो साइज होता है वो लेटर के समान ही होता है, क्योंकि लेटर का ही तो ये कैटेगरी है ना, लेटर के ही प्रकार के अंतर्गत सब आते हैं ये, क्योंकि फॉरेन में दो ही कैटेगरी तो है, एक लेटर है, एक फॉर एक पार्सल है। इसका उत्तर जो करेक्ट हो जाएगा वो हो जाएगा आपका एयर चार्ज, ठीक है, एयर पोस्टेज जो है वसूल किया जाता है, बाकी कोई भी चार्ज नहीं लगता। तो इसका उत्तर करेक्ट हो गया एयर चार्ज। अगला क्वेश्चन है, कंप्लेन करना है आपको वीपीसीओडी संबंधित, तो समय अवधि बताना है। इसका उत्तर बारह है। कोई भी आर्टिकल है, फिर से बता देता हूं, कंप्लेन करना है, कोई भी आइटम है, एक साल का है, फॉरेन में अगर पूछा कंप्लेन के बारे में तो एक साल आंख बंद करके लगा दो। चलो अगला देखो भाई साहब, अगला क्वेश्चन है, air mail is sent. Air mail वाले जो आर्टिकल है वो केवल हवाई से, स्थल से या दोनों से या इनमें से कोई नहीं, कौन सा इसका उत्तर करेक्ट है? कोई भी आर्टिकल अगर एयरमेल वाला है तो केवल हवाई से उसे हम प्रेषित करेंगे, उत्तर ए करेक्ट हो चुका है। ठीक है जी, आज के लिए पचास क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं। ढेर सारा मेहनत करिए और पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, gp classes का नाम करिए, दो हज़ार चौबीस में एलडीसी एग्जाम क्रैक करिए। जुड़ने के लिए आप सभी का धन्यवाद।